अभी हम देखते हैं कि ट्रेड व्यू में अलर्ट कैसे मैनेज करते हैं। जैसे कि ये अलर्ट लगा हुआ है, ठीक है, अभी इसके ऊपर हालांकि प्राइस आई है लेकिन साउंड कोई नहीं प्ले हुई। वो इस वजह से कि यहाँ पे देखें लिखा हुआ है पिप यूएसडीटी Crossing, यानी यहाँ पे 90 है, जैसे ही उनानवे होगा, 89 होगा तो ये अलर्ट चलेगा, 90 पे ये नहीं चलेगा। तो इसके लिए इसकी सेटिंग में जाना बहुत ज़रूरी, डबल क्लिक करें। अब देखें ये एक ही दफ़ा चलेगा, अब क्रॉस आ गया, ठीक है, अब वो मेरे पास अलर्ट आ चुका था, ठीक है, अब क्रॉस हुआ है तो अब वो बंद हो गया। मैं चाहता हूं कि वो बंद ना हो, देखें ना अलर्ट यहाँ पे देखें वो कह रहा है जी स्टॉप्ड। अब चाहे तो इसको दोबारा रीस्टार्ट कर लें, दोबारा रीस्टार्ट करेंगे तो वो दोबारा से यहाँ पे लग जाएगा, लग गया, ठीक है। मैं चाहता हूं कि जब तक प्राइस, ये फिर गायब हो गया, मैं चाहता हूं लगा ही रहे, वो फिर क्रॉस करेगा उसे, ठीक है। आज <laughs> ये भी हमें तंग ही कर रहा है। अच्छा यहाँ पे इसको दोबारा प्ले करते हैं, उठा के इधर उधर कर देते हैं, मैं इसको थोड़ा नीचे कर देता हूँ, थोड़ा नीचे कर दिया, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे देखिए 1088 है ना, इसको डबल क्लिक करें और यहाँ पे एक तो लिखे एवरी टाइम, अब ये बंद नहीं होगा, ठीक है, यानी हर दफ़ा चाहे नीचे की तरफ क्रॉस करे चाहे ऊपर की तरफ क्रॉस करे। ऑप्शन क्या है, Crossing, Crossing Up, मैंने कहा Crossing Up Down का मैंने जिक्र ही नहीं किया, चाहे अप की तरफ क्रॉस करे चाहे डाउन की तरफ क्रॉस करे, ठीक है। Crossing डाउन, Crossing Up, अगर आप चाहते नहीं कि सिर्फ अप की तरफ ही जब क्रॉस करे तो मुझे बताओ, तो फिर आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। क्लियर होगी बात कि यार आके प्राइस जब वापस इधर से गुजरे ना तो मुझे तब बताना, जैसे कि अभी आई फिर गई, तो हम यहाँ पे अगर Crossing Up लिखेंगे तो सिर्फ Crossing Up पे हमें अलर्ट देगा, Crossing डाउन पे नहीं देगा। इसके बाद हमें क्या करना है, existing channel, inside channel, move up, move down, इसके ये वाले यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा Crossing ही यूज़ किया जाता है कि आते जाते जब भी क्रॉस करे तो मुझे बताए। और एवरी टाइम का मतलब ये है कि जिस वक्त मर्जी, अब दोबारा से फिर क्रॉस करे तो मुझे फिर भी बताए, ठीक हो गया। अब उसके बाद इसका कोई नाम रखना है तो आप इसको ले लें सिर्फ जस्ट अलर्ट, इसका ये नाम हमारे सामने शो हो जाएगा। कोई मैसेज प्रिंट करवाना है वो करवा लें, ठीक है। उसके बाद नोटिफिकेशन की तरफ आ जाएं, आपको ऐप पे भी नोटिफिकेशन मिलेगा, पॉपअप भी शो हो जाएगा, और अगर ईमेल करवाना चाहते हैं ईमेल भी आ जाएगी, फिर ईमेल बार बार आएगी, इसलिए मैंने ईमेल नहीं करवाई, ठीक है। प्ले साउंड, तो ये कुछ उसने साउंड्स अपने पास रखी हुई हैं, इनमें से साउंड्स कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से प्ले करके पहले देख लें, जो पसंद आ जाए जो पसंद आ जाए वो यूज़ कर लें। कितने सेकंड के लिए प्ले करवानी है वो भी लिख लें। Send plain text to alternative email, अगर कोई ईमेल पे टेक्स्ट सेंड करवाना चाहते हैं वो करवा लें। तो फिलहाल इसकी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसकी ज़रूरत है। और मुझे पॉपअप की ज़रूरत है, नोटिफिकेशन इन ऐप, यानी ऐप में भी नोटिफिकेशन ऊपर से आ जाए। ये चीज़ें, ये इसकी मैनेजमेंट है अलर्ट की, ठीक है, इस तरह से। अब यहाँ पे जो टैब अलर्ट का है, यहाँ पे काफ़ी इसमें फीचर्स मौजूद हैं। इसमें है, आप ये वाला जो अलर्ट है इसको पॉज कर सकते हैं कि यार फिलहाल ये एक्टिव ना हो, डीएक्टिवेट हो जाए, तो ये पॉज हो गया। अब ये अलर्ट नहीं देगा, स्टॉप हो गया, ठीक है, यहाँ से गायब हो गया। आप चाहते हैं नहीं यार अब एक्टिव हो जाए, पांच अलर्ट आप एट अ टाइम लगा सकते हैं, टोटल पांच अलर्ट पूरे ट्रेडिंग व्यू में। एक कॉइन पे भी पांच लगा सकते हैं या पांच डिफरेंट कॉइन्स पे पांच लगा लें, टोटल आपको पांच अलाउ है, ठीक है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, इसमें अलर्ट यहाँ से ऐड कर सकते हैं इस तरीके से, यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं, यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि सारे क्लियर कर दूं, ठीक है, तो ये रिमूव। ये बाकी फीचर्स तब फ़ायदा देती हैं जब आपके पास पेड वर्जन होता है ट्रेडिंग व्यू का, जिसमें आप पचास अलर्ट लगा के बैठे हैं, आप कहते हैं यार जिस सिर्फ मुझे एक्टिवेट एक्टिव ओनली दिखाओ, इनएक्टिव ओनली दिखाओ, ये फीचर्स तब काम में आती हैं। मैं यहाँ पे कहता हूँ रिमूव ऑल, तो ये सारे के सारे जितने भी हैं इसमें रिमूव हो जाएंगे, खाली हो गया। ये उसका लॉग है, कौन सा अलर्ट चला, कौन सा नहीं चला, कब चला, किस वक्त नहीं चला, स्टॉप कब हुआ, एक्टिवेट, ये सारा उसका लॉग मेंटेन किया जाता है। जब मैं ऑल कर देता हूँ क्लियर तो सारे क्लियर हो जाते हैं। तो ये है अलर्ट मैनेजमेंट पूरी की पूरी इसमें, ठीक है। तो ये मोबाइल पे भी ऐसे ही लग सकते हैं और वेब पे भी। समझ आ गई बात? ये बहुत ज़रूरी है।